तो wrestlemania 39 की जो नाइट वन है वो ओवर हो चुकी है। अब हम लोग बढ़ रहे हैं नाइट टू की तरफ और क्या ऊसोस की तरह Roman Reigns एंड कोडी के मैच में Roman Reigns भी हारने वाले हैं अपनी Undisputed Championship को। So hello everyone and welcome back to new video. अब नाइट वन देखने के बाद जो मेरे नाइट टू की एक्साइटमेंट है वो एकदम अनकंट्रोलेबल टाइप की, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ यार अभी करवा दो नाइट टू। इवन अगर night one night two back to back होते मैं आराम से बैठ के पूरा रेसलमेनिया एंजॉय करता। लेकिन चलो कल फाइनली शो का होगा मेन इवेंट रोमन और कोडी का मैच, और ऊसोस के हारने के बाद सबसे बड़ा क्वेश्चन, क्या CODY RHODES भी चैंपियन बनेंगे और Roman Reigns हारने वाले अपनी Undisputed Championship को? उसी के बारे में थोड़ा सा डिटेल में करेंगे discussion. So without wasting any time let's begin this video. अब देखो इस पूरे फ्यूड के अंदर WWE की सबसे बड़ी क्लेवर चीज थी, मैंने ऑलरेडी बताई थी चैनल के ऊपर कि WWE ने इन दोनों के फ्यूड में हमें लिटरली जीरो हिंट दिया है कि जीतने कौन वाला है। वही ब्रॉल वाली चीज, WWE ने ब्रॉल अवॉइड की, वरना ब्रॉल देख के पता लग जाता है कि भाई अगर ये बंदा मार रहा है अभी फिलहाल तो ये जरूर शो के अंदर हारने वाला है। वो हमने ब्रॉक वाले फ्यूड में देखा था लास्ट ईयर में, लेकिन इस साल इनकी कॉन्फ्रंटेशन जितनी भी हुई है वहां भाई हाथापाई तो हुई नहीं है, सिर्फ बातों बातों में चीजें हुई है पूरे तरीके से। अच्छा बात करते हैं क्या ऊसोस के हारने का कोई कनेक्शन है अपने Roman Reigns वाली स्टोरी के साथ में या फिर रोमन के टाइटल के हारने के साथ में? तो देखो मेरे हिसाब से कनेक्शन तो जरूर है, because जो ब्लड लाइन की पूरी कहानी अगर तुम देखोगे वो एक साथ रिवॉल्व कर रही है, because Cody, Kevin Owens इन सैमी इन सभी के साथ में भी थे। तो अगर देखा जाए एक एंगल से रिलेटेड भी है, लेकिन दूसरे एंगल से पूरे तरीके से अलग अलग कहानी है, because Usos का हारना जरूरी इसलिए भी था, एक लंबे टाइम से उनके पास चैंपियनशिप थी, इसका कोई कंटेंडर ऐसा उन्हें मिलता भी नहीं जो कि उन्हें डिथ्रोन कर पाए और ऑडियंस उन्हें इतना मैसिव सपोर्ट देती हुई नजर आए। ये वो रीजन है ऊसोस का हारना एक तरह का जरूरी बन गया था। लेकिन ऑन the other hand जो Roman Reigns है उनके लिए आने वाले टाइम में अपोनेंट्स और भी आ सकते कोडी के बाद, तो इसलिए कहानी थोड़ी डिफरेंट भी है। अब बात रही क्या ऊसोस के हारने का मतलब ये कि Roman Reigns भी हमें हारते हुए नजर आएंगे, तो देखो मेरे अकॉर्डिंग टू बी ऑनेस्ट ऐसा कुछ भी नहीं है। ऊसोस के हारने का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि Roman Reigns हारने वाले हैं। इवन मैं शायद ये कहूंगा कि ऊसोस के हारने के बाद रोमन का ज्यादा चांस बन गया कि शायद वो रिटेन करेंगे। देखो रोमन सामने वाले बंदे को कब बोलेंगे या फिर कह लो ऊसोस के ऊपर कब भड़केंगे कि भाई मैं रिटेन करा है कोडी के हाथों से, लेकिन तुम लोग अपनी चैंपियनशिप रिटेन नहीं कर पाए। काफी लोग सोलो सिकोआ के बारे में कहते थे कि भाई सोलो सिकोआ कहां मर गए थे और सोलो सिकोआ ने आके क्यों नहीं बचाया जे ऊसो एंड जिमी ऊसो को। तो एक्चुअल में मुझे ऐसा लग रहा है वो चीज भी आने वाले टाइम में स्टोरी के अंदर कन्वर्ट होगी और जो ऊसोस दोनों भाई हैं वो इन कह सकते हैं इवेंचुअली आने वाले टाइम में टर्न करने वाले हैं Roman Reigns and Solo Sikoa इन सभी के ऊपर, और ये लोग ब्लड लाइन से सेपरेट हो जाएंगे। और हाँ जैसे मैं कह रहा हूँ कि मान लो अगर Roman Reigns CODY RHODES के पास से चैंपियनशिप हार जाते हैं नाइट टू के ऊपर, तब तो वो जे ऊसो और जिमी ऊसो पर भड़क ही नहीं पाएंगे। वो तो वो बात होगी ना भाई, तो हमें क्या कह रहे हैं, तो खुद देख ले कि तू खुद हार के आ रहा है WrestleMania के अंदर CODY RHODES के हाथों। तो ये जो चीज है या फिर ये जो सीन है अगर WWE बनाना चाहती है, because of course WrestleMania के बाद जो फ्यूड है वो ऊसोस वर्सेस ब्लड लाइन थोड़ा बहुत होने वाला है, यानी कि कहानी आने वाले टाइम में कंटिन्यू रहेगी और जे ऊसो का स्पेशली कोई ना कोई पंगा पड़ेगा रोमन के साथ में, तो उसके लिए जरूरी है कि Roman Reigns नाइट टू के ऊपर चैंपियनशिप रिटेन करें। अब बात रही बेटिंग ऑड्स वगैरह के बारे में, तो बेटिंग ऑड्स का तो मानना यह है कि जो CODY RHODES हैं वही जीतने वाले हैं wrestlemania के अंदर और वो हरा देंगे रोमन रेंस को। लेकिन यस, मेरे हिसाब से कनेक्शन ऐसा कोई भी नहीं कि ऊसोस के हारने का मतलब यही होगा कि रोमन भी हार जाएंगे। इवन आपको बताऊं जो WWE का सुपर स्टोर है जो कि रेसलमेनिया के अंदर ही ओपन हुआ है, वहां पर बताया जा रहा है जो अमेरिकन नाइटमेयर की जो नाइट साइड प्लेट्स हैं जो चैंपियनशिप के साइड में लगती हैं वो भी वहां पर अवेलेबल है। तो फैंस का यहाँ पर ये भी टीज है कि भाई इसका मतलब ये भी हो सकता है कि शायद जो कोडी है वो चैंपियन बनने वाले हैं, because already WWE वालों ने उनकी जो साइड प्लेट्स हैं वो तैयार रखी हुई हैं। तो ओवरऑल ये कुछ बातें जो कि मैं कहना चाह रहा था रोमन एंड कोडी के मैच के बारे में, किस तरीके से इनके मैच का कनेक्शन है ऊसोस के हारने के साथ में और किस तरीके से कनेक्शन नहीं भी है। अब कोडी जीतेंगे या फिर हारेंगे तो नाइट टू के ऊपर ही पता लगने वाला है। अच्छा, एक और जो बड़ी चीज है वो ये भी है कि जो CODY RHODES का मैच होने वाला है उसमें शायद सोलो सिकोया रिंग साइड के ऊपर होंगे, तो ऑफकोर्स सोलो की तरफ से आपको लगातार इंटरफेरेंस दिखाई देगी। इवन मुझे ऐसा लग रहा है कि ऊसोस भी वहां पर आने वाले हैं और रिसेंट टाइम में the people champ Dwayne Johnson the Rock ने भी ये बात टीज की है। तो द रॉक अगर आते हैं वापस तो मेरे हिसाब से रोमन रेंस जीतने ही वाले हैं, क्योंकि अगर मान लो रोमन रेंस हारते तो द रॉक आके कन्फ्रंट किसे करेंगे, रोमन कन्फ्रंट द रॉक को, या फिर कह लो सॉरी द रॉक रोमन को कन्फ्रंट तब करेंगे ना। अगर आपको याद होगा जो ब्रॉक वाला हाल था, रोमन ने सीना को हराया, उन्होंने कहा कि भैया अब उन्हें हराने वाला कोई बचा नहीं, वहां से ब्रॉक आए। सेम एग्जैक्टली ये चीज हो सकती है अगर द रॉक आते हैं, रोमन हराएंगे कोडी को, कहेंगे भैया मुझे कोई हराने वाला है नहीं, एंड सडनली वहां से हमारे पीपल चैम्प द रॉक आते हुए नजर आएंगे। ये जस्ट कुछ बातें जो कि मैं डिस्कस करना चाह रहा था मीनिया के नाइट टू को लेकर। बाकी अपने प्रिडिक्शन कमेंट करना कमेंट सेक्शन में, आप किसकी तरफ हो, आपके हिसाब से कौन जीतेगा, टीम रोमन या फिर टीम कोडी, बताना कमेंट सेक्शन में। हाँ जरूर, मैं यहाँ पर रोमन की इतनी तरफदारी कर रहा हूँ, काफी सारे फैक्ट्स एंड पॉइंट्स बता रहा हूँ, लेकिन I mean team Cody थोड़ा बहुत रोमन की तरफ भी। बाय द वे आज की वाली वीडियो बस यहीं तक थी। अगर ये वाली वीडियो पसंद आई है फटाफट से इस वाली वीडियो को नीचे लाइक कर दो, साथ ही में जो लोग चैनल के ऊपर न्यू है सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को कर देना ऑन। मिलता हूं आपसे आके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ही ज्यादा जल्दी। Till then bye bye, take care.